जय हिंद दोस्तों, Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जो लोग आज Defence Officers Academy के चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो डिफेंस से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ एक सच्ची कहानी बताना चाह रहा हूँ। ये जो कहानी है ये एक मेरे दोस्त की है जिसके साथ मैं स्कूल पढ़ा करता था। मेरा ये दोस्त मेरे साथ स्कूल में पढ़ा करता था। जब हम क्लास 9th में थे तो उसने डिसाइड किया था कि मुझे डिफेंस में ऑफिसर बनना है। हालांकि वो पढ़ाई में कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन उसका एक डिटर्मिनेशन था कि मुझे आर्मी ऑफिसर ही बनना है। तो उसने अपनी पढ़ाई शुरुआत करी, 9th 10th अच्छे से किया और जब 10th के बोर्ड एग्ज़ाम्स थे तो उसकी जो परसेंटेज थी वो बहुत कम आई। जो परसेंटेज थी वो 50s में थी, 51 या 52। बहुत लोगों ने उसका मजाक उड़ाया क्योंकि उसने सबको बताया था कि मुझे डिफेंस में ऑफिसर बनना है। और आपको भी पता होगा कि nda के एग्ज़ाम के लिए मैथ्स और साइंस का होना बहुत ज़रूरी है। बड़ी मुश्किल से स्कूल ने परमिशन दी कि ठीक है हम आपको साइंस सब्जेक्ट देंगे, लेकिन मैथमेटिक्स फिर भी नहीं था। तो किसी तरीके से मेरे दोस्त ने मैथमेटिक्स सब्जेक्ट लिया NIOS से, ओपन बोर्ड से। पता था उसको कि मैं पढ़ाई में एक एवरेज स्टूडेंट हूँ, लेकिन उसको ये भी पता था कि मेरी जो संकल्प शक्ति है वो बहुत मजबूत है, जो एक बार ठान लिया तो ठान लिया। तो इसी तरीके से उसने 12th भी किया जिसमें उसकी केमिस्ट्री में कंपार्टमेंट आ गई। फिर लोगों ने उसका हंसी उड़ाया, फिर लोगों ने उसका मजाक उड़ाया कि साइंस ली थी, फेल होते होते बचा, अब क्या होगा। तो उसने कंपार्टमेंट दी, केमिस्ट्री का एग्जाम क्लियर किया और जैसे तैसे वो 12वीं उसने पास की। 12वीं पास करने के बाद उसके बाद ऑप्शन था कि ग्रेजुएशन वो साइंस के सब्जेक्ट से करे, बीएससी करे, लेकिन उसको पता था अपने स्ट्रेंथ क्या है, मेरे वीकनेसेस क्या है, तो उसने बीए ऑप्ट किया। बीए ऑप्ट करने के बाद उसने एग्जाम की तैयारी अपनी कंटिन्यू करी और जब उसका बीए कंप्लीट हुआ, इन बिटवीन उसने एग्जाम्स देने शुरू करे तो वो रिटन एग्जाम निकाला। उस स्टूडेंट ने cds के एग्जाम्स कई बार निकाले, लेकिन वो इंटरव्यू में उनको क्लियर नहीं कर पाया। SSB में वो आउट हो गए। फिर उन्होंने CAPF का एग्जाम दिया और CAPF का एग्जाम उन्होंने दिया और उसके बाद उन्होंने इंटरव्यू भी क्लियर किया। जब इंटरव्यू क्लियर किया तो जो लोग उनसे कहते थे कि यार ये कभी ऑफिसर नहीं बनेगा, तो वही लोग फिर कहने लगे हाँ हमें पता था, हमें तो पहले से पता था कि ये ऑफिसर बनेगा ही बनेगा।
तो आपको ये डिफरेंस समझ में आया? जो लोग आज आपसे कह रहे हैं कि आप कुछ नहीं कर सकते, तो ये मेरी गारंटी है कि वही लोग एक दिन आपसे कहेंगे और दूसरों से भी कहेंगे कि हाँ मुझे पता था कि ये तो बन के ही रहेगा। जो इस वीडियो का टाइटल था असंभव कुछ भी नहीं, तो मेरे दोस्त ने ये प्रूफ किया और वो आज की डेट में डिप्टी कमांडेंट है ITBP में। कभी मौका मिला एक इंटरव्यू में रूबरू मैं कराऊंगा उनसे आप लोगों को। तो moral of the story is असंभव कुछ भी नहीं। बहुत से बच्चे कहते हैं सर मेरी मैथमेटिक्स वीक है, मेरी इंग्लिश वीक है, मेरा जीएस वीक है। लेकिन अगर आप मेहनती हैं, अगर आप मेहनत कर सकते हैं और आपका गोल है, आपका ड्रीम है कि मुझे ऑफिसर बनना है, तो आपको बनने से कोई नहीं रोक सकता। एक बार फिर मैं आप लोगों से कहूँगा, असंभव कुछ भी नहीं। धन्यवाद।